ये रागों में सुना है कि कोई एक मेल राग होता है, फीमेल राग होता है। एक कल्पद्रुम करके किताब है जिसमें ये भी मेंशन है कि राग के आकार होते हैं। जैसे बागेश्वरी को उन्होंने डिफाइन किया है कि एक lady golden hair sea shore पर बैठे अपने लवर के लिए वेट कर रही है। ये क्या है? ये राग रागनियों का कैरेक्टर हुआ तो वो मेल राग।
छह जनक राग थे और छत्तीस रागिनियां थी।
हम्म हम्म
फिर इनके पुत्र हुए, पुत्रियां हुई, इस तरह से सारा बढ़ा।
हाँ हाँ हम्म हम्म
और उसी पर फोर्टीन सेंचुरी में ध्यान श्लोक बना रागों रागिनियों का, जिसके ऊपर रागमाला पेंटिंग्स बना।
हम्म हम्म राग वाला भी हाँ।
हाँ तो जैसे भैरवी जो है ये रागनी है, राग नहीं है।
हम्म
उसी तरह से और भी माने कहते हैं आसावरी है, बागेश्वरी है, ये रागिनियां हैं।
हम्म
राग तो मुख्य छह ही है, भैरव है, हिंडोल है, मेघ है, मालकौंस है, श्री है और नट्ट नारायण है।
हिंडोल हुए हाँ श्री। हम्म
ये छह जनक राग है और इसी से सारे राग निकले हैं।
हम्म सारे उत्पन्न हुए हैं बाकी चीज का।
तो हाँ।
ये तान किस कितने प्रकार के होते हैं?
तान तो कई तरह के होते हैं, सीधी तान होती है, वक्र तान होती है।
हाँ सीधी तान जिसे सपाट तान कहते हैं, सपाट तान।
उसके बाद सपाट तान में सारे सुर लग जाते हैं एक ही में।
हाँ एक ही इसमें हाँ।
गौहरजान की सपाट बहुत मशहूर थी।
हम्म हम्म। ग्वालियर वाले सब सपाट तान ही पे बिलीव करते हैं नहीं ग्वालियर घराने के लिए जितने लोग।
और फिर मुंह बंद तान है, खुलेगा नहीं मुंह, वो तान होगा।
मुंहबंद तान क्या हुआ? अच्छा। हम्म हम्म।
फिर हलफ की तान है,
हम्म। ये हलफ की तान क्या हुई?
माने यहाँ यहाँ से कलेजे से जो तान जिसमें गमक मिश्रित, इस तरह से मिश्रित तान है, कूट की तान है, मेरुखंड की तान है, बहुत प्रकार के तान है।
अच्छा। हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हम्म। हम्म एक हाथी का जो हद्दू हस्सु हद्दू खा
और वो जो हद्दू हस्सू खां के समय में जो था, हाथी चिंगाड़ और मेघ गर्जंत, बिजली कड़कंत, तो बड़े मोहम्मद खां थे, मक्खन खां शक्कर खां लखनऊ के उनके लड़के।
हम्म। हाथी चिंगार। हम्म। हम्म हम्म। हाँ। हाँ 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 हाँ।
और ख्याल में जो ये तान आया जो वो बड़े मोहम्मद खां ही ग्वालियर महाराज के यहाँ आए तो वहाँ उस वक्त हद्दू हस्सू खां छोटे थे, तो तालीम तो देते, सिखाते नहीं, इसीलिए उनके जो नत्थन खां थे, उनके दादा या नाना थे हद्दू हस्सू खां के, उन्होंने कहा महाराजा साहब,
हम्म। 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 छोटे भाई ना? हाँ हाँ। दादा थे पीर बख्श नत्थन।
नत्थन पीर बख्श साहब, तो हुजूर आप कुछ ऐसा कीजिए जो मैंने कहते हैं बड़े मोहम्मद खां कि ये तानकारी ये दोनों बच्चे।
नत्थन पीर बख्श। हम्म। हम्म।
तो महाराजा ने सिंधिया ने किया क्या, हद्दू हस्सू खां को अपने सिंहासन के पीछे
हम्म।
हम्म।
बैठा उनका गाना होता था।
हम्म।
इसी तरह से कई महीना हुआ और सारा वो सुनते थे और फिर जाके रियाज करते थे।
हम्म। हम्म।
सब उठा लिया। जब नथन पीर बख्श ने देख लिया जो दोनों बच्चे तैयार हो गए, कहा हुजूर आज इन दोनों बच्चों को गवाइए बड़ी मोहम्मद खां के सामने।
हाँ हाँ।
जब हद्दू हसू खां ने गाया और उसमें हाथी चिगार तान जो हस्सू खां ने ली,
मुँह से खून निकल गया।
एक पसली खिसक गया, ब्लड वॉमिट कर दिए। वो तो बाद में। तो जब ले लिया पहला तो बड़े मोहम्मद खान ने सुबहान अल्लाह क्या बात है, इसे दोबारा कहो। दोबारा कहने का मतलब था उनके छल था उनके मन में, वो भांप नहीं सके। और पूरा ज़ोर दे के जो दोबारा जो लगाए तो ये फिसक गया और ब्लड कि तुरंत मैंने कहते हैं नथन पीर बख्श ने मैंने कहते हैं करके मुंह पोंछ के कहा बेटा अब जान तो जाना ही है, लेकिन तान पूरा करके शान से जाओ, सम पर आओ।
भाई तान पूरा करके। हाँ।
तो जैसे सन पर आए प्राण, तो जो ये चाहते थे सो हो गया।
हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन ये समझ गए जो हमारा दिन पूरा हो गया यहाँ, तो दरबार छोड़ के वो रीवा नरेश के यहाँ बड़े मोहम्मद खां चले गए।
हम्म।
तो वैसे जयपुर नरेश ने जब सुना हद्दू खां को, तो सिंधिया से कहा जो आप हद्दू खां को मुझे दे दीजिए।
हम्म।
कहा भाई मैंने कहते मैं दे तो नहीं सकता हूँ, आपके यहाँ आया जाया करेंगे। एक बार तानरस खां, हद्दू खां और बड़े मुबारक अली खां, जिनको सुन के अल्लाह दिया खां साहब ने गायकी बनाई, ये तीनों की तिगलबंदी हुई थी और तीनों एक पर एक थे।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
अल्लाह दिया खां साहब ने लिखा है जो वो हमको सुनने का मौका मिला है, जो वो तीनों औलिया औलिया लोग थे।
हम्म। ये तो सब तो हर घराने में डिफरेंट तान, डिफरेंट स्टाइल होती है, है ना? तो हर घराने की अपनी बंदिश की भी, कुछ घराने में बंदिश को लोग बहुत महत्व देते हैं, किसमें महत्व दिया ही नहीं। जैसे ग्वालियर की बात अभी कर रहे थे, ग्वालियर में तो बंदिश को बहुत महत्व नहीं है, तान वगैरह है, लेकिन बंदिश को बहुत महत्व उन्होंने नहीं दिया।
महत्व है, लेकिन आगरे घराने में बंदिश जिस खूबसूरती से रखते हैं वो ऐसी खूबसूरती से दूसरे घराने में नहीं माने कहते हैं रखा गया।
गाई
और मुखड़ा बंदी जिस तरह से करते हैं आखिरी घराने में, वो फैयाज खान साहब को सुन के मालूम होगा जो मुखड़ा बंदी कैसे है।
हम्म, शायद वो कहते हैं वो लोग पहले तो पहले केवल बंदिश ही सिखाते हैं, चालीस पचास बंदिश सिखा देंगे राग, तब फिर राग आप सीखने जाइए। ऐसी बात सच, ये सच है क्या ये?
हम्म हम्म ऐसे होता था।
बंदिश की कितने प्रकार की होती है?
बंदिश तो मैंने कहते हैं सब अलग अलग तरह के मैंने कहते हैं जिसमें अलग अलग रस का अलग अलग भाव का जिसमें होता है।
हाँ हाँ। ये तकशाली बंदिश क्या हुई?
टकसाली बंदिश जो होता था ये घरानेदार गवैयों के यहाँ जो बंदिशें तैयार होती थी उसी को टकसाली बंदिश जिसको कि मोहर लगी होती थी सभी घरानों के उस्ताद मोहर लगाते थे।
हम्म। कोई और नहीं गा सकता।
हाँ उसी को टकसाली बोलते हैं।
अच्छा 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 हाँ।
हाँ और उस टकसाली बंदिश को अगर बतौर तालीम से नहीं कोई सीखता था तो मालूम हो जाता था जी इसको टकसाली बंदिश मालूम नहीं है ये कहीं से चुरा के सुन के वैसे उड़ा के गा रहा है।
हम्म। चुड़ा भीमसेन जोशी ने तत्काली बंदिश गाई है।
हाँ हाँ।
उन्होंने मारू बिहाग में गाई है।
नहीं नहीं गाई है मैंने कहते हैं जैसे एक बंदिश दुर्गा की बंदिश है तू रसिकन रे। भीमसेन जी ने एलपी भी उसका भरा है।
हम्म।
लेकिन चूँकि उड़ा के उन्होंने गाई है इसीलिए तू रसिकन के जगह पर तू रस कर कर दिया है।
तो रस काना रे तो रस काना रे उन्होंने कहा है। बहुत हम्म।
यही होता है।
आपको एक तो हुआ ग्वालियर घराना मैंने टॉप घराना में हम कहेंगे ग्वालियर हुआ जयपुर किराना और कौन कौन घराने और घराने की क्या स्पेशलिटी है?
मैंने जब विनायक बुआ से पूछा जो किस किस घराने के गवैयों की जो रिकॉर्ड बनी है वो किसका रखूँ कौन कौन तो कहा जो अल्लादिया घराने में केसरबाई का नटकामोद का अगर तुमको रिकॉर्ड मिलता है तो उसको ज़रूर रखो।
हम्म।
उससे बढ़िया किसी ने नहीं गाया है।
हम्म।
और झिझोटी अब्दुल करीम खान से पिया बिन नहीं आवत चैन वो रिकॉर्ड मिलता है तो उसको ज़रूर रखो।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसी तरह से और घरानों में मैंने कहते हैं लोग जैसे आगरे घराने में बरवा एक राग है
हम्म।
जो दूसरे घराने में नहीं गाते हैं बरवा माने कहते हैं।
हम्म।
फिर जोग राग जोग और आगरे घराने में भी हो गए जगन्नाथ बुआ पुरोहित करके गुनीदास उन्होंने जोग कौंस राग बनाया।
हम्म। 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 जो कष्ट और लोग नहीं गाया रामपुर शाह में भी गाया है इधर।
हाँ बहुत लोग गा बजा रहे हैं लेकिन वो बनाया हुआ है जगन्नाथ बुआ पुरोहित गुनीदास के नाम से।
हाँ हाँ अच्छा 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 ओके।
वो विलायत हुसैन खां आगरे वाले के शागिर्द थे वो।
हाँ हम्म
तो विलायत हुसैन खां आगरे वाले से मोगूबाई कुर्डीकर भी सीखी।
हम्म अच्छा।
और विलायत हुसैन खां आगरे वाले ऐसे थे जो चालीस घरानों के उस्तादों की चीज़ एक एक का नाम लेके किनसे क्या चीज़ मिली है अपने आत्मकथा में उन्होंने दिया है।
हम्म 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 हाँ हम्म। आप सबसे ज़्यादा ग्वालियर घराना तो कहिएगा कि सबका मूल वही है वही से स्टार्ट ही हुआ सब चीज़ एक तरह से। ये गलत है क्या कहना? सबसे प्राचीन।
ख्याल गायकी घरानेदार गायकी का जहाँ तक सवाल है शास्त्रीय संगीत का उसमें ज़रूरी नहीं है जो बहुत बढ़िया श्रुति मधुर हो आवाज़, क्योंकि श्रुति मधुर आवाज़ जो है ये तो मौला की देन है, ये रियाज से नहीं हो सकता है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हाँ हम्म हम्म सही बात। हाँ।
लेकिन उसमें देखना है जो मैंने कहते हैं, जो ख्याल गायकी के जो एलिमेंट्स हैं जितने, उसको कितने बढ़िया से, कितने अच्छे तरीके से किन किन लोगों ने किस ढंग से बरता है और पेश किया है। इसीलिए सिर्फ सुनने में बहुत अच्छा लगता है आवाज़, तो इसीलिए नहीं, जब हम उसका शास्त्रीय विवेचना उसकी करेंगे तो सारे एलिमेंट्स को हम रखते हुए कंसिडर करेंगे।
तो ये चूँकि हम लोग ने बात की कि डॉक्यूमेंटेशन हो नहीं सकता, घराने से आदमी को बंधे रहना ज़रूरी है, इसलिए गुरु शिष्य परंपरा बहुत ज़रूरी है हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में।
अभी भी जितने लोग हैं तबके के गाने बजाने वाले, वो सब गुरु शिष्य परंपरा से ही तैयार हुए हैं।
हाँ। जो चीज़ लिखी नहीं जा सकती, जो चीज़ आप लिख नहीं सकते, ये नहीं कर सकते, तो गुरु शिष्य परंपरा से ही आप सीख पाएँगे, ऐसे तो नहीं सीख सकते। लेकिन ये बताइए, जो कोई एक तरीका होना चाहिए कि इसको हम लोग डॉक्यूमेंट करके रखें, ताकि अगर हम ये चाहते हैं कि शास्त्रीय संगीत सब जगह जाए, सबको शायद ये गुरु शिष्य परंपरा में जान, गाँव वाला कहाँ से जाएगा, ये कहाँ जाएगा?
अब वैसे कुछ लोगों ने मैंने कहते हैं, जैसे हाँ। लता मंगेशकर ने भी सीखा भिंडी बाजार वाले अमान अली खान साहब से, तो उनकी बारीकी को उन्होंने अपना एक बना लिया, एक कुछ ऐसा साइन जो कि डिनोट करता था जो उस, उस बारीकी को, ऐसा उन्होंने अपने खाते में लिख लिया।
हम्म हम्म। भिंडी बाजार वाले, हाँ हाँ हाँ।
अब वो लता मंगेशकर ही समझ सकती थी जो वो बारीकी क्या है। ऐसे कई लोगों ने अपना किया पर्सनल विजडम से।
क्या इंपॉर्टेंट है घराना गायकी को समझना, म्यूजिक को अप्रिशिएट करने के लिए और समझने के लिए घराना गायकी कि इस घराने में जैसे बात हुई कि सब इसमें एक सपाट तान लेते हैं, इसमें जो तान ऐसे लेते हैं, इसमें बंद, ये समझने और अप्रिशिएट करने के लिए घराना गायकी को समझना जरूरी है कि जरूरी नहीं है?
घराना गायकी को तो समझना जरूरी है, इसलिए जो घराना गायकी का मतलब है परिष्कृत गायकी और विशिष्ट गायकी।
हम्म, हाँ। हम्म, हम्म।
हर घराने की अपनी अपनी खुसूसियत लिए हुए वो गायकी सजी हुई है, इसीलिए उसको जब तक हम नहीं समझेंगे अच्छी तरह से तब तक कैसे रिलीज कर सकते हैं जहाँ साहब ये किराने घराने का है।
आप कोई एक घराने के बारे में बताइए कि इसकी खासियत क्या है, हम लोग समझाने के लिए आप बताएँ कि एक घराने की कोई खास खासियत क्या है जो दूसरे घराने में शायद कम पाई जाती हो।
अब
हाँ।
अब चूंकि आगरा घराना जो है ये ध्रुपद से, इनके जो फोर फादर्स थे उस घराने के, वो ध्रुपदीय थे।
हम्म।
तो ध्रुपदियों का जो आवाज़ लगाने का, बरतने का जो ढंग था वो ख्याल में भी आ गया उनका।
हम्म
इसीलिए आप देखते हैं फैयाज खान साहब का, चाहे विलायत हुसैन खान साहब का, चाहे लताफत हुसैन का, चाहे शराफत हुसैन का, उस ढंग का, समझे। और भी घरानों में दिलीप चंद बेदी कहते थे, जो मैंने कहते हैं जो ध्रुपद जो है वो आना ही चाहिए। अलादिया खान साहब भी कहते थे जो कम से कम दो सौ बंदिशें एक ख्यालिए को आना चाहिए ध्रुपद का, तभी वो अच्छा ख्याल गायक हो सकता है। तो ध्रुपद जनक माना गया है, तो इसीलिए मैंने कहते हैं।
हम्म
लेकिन आगरे घराने से हटके सारे लोगों का आवाज़ लगाने का तरीका इसलिए है जो उन लोगों ने उसको और थोड़ा सा मीठा बनाया, उसको परिष्कार किया।
हम्म
आगरे घराने में फैयाज खान साहब की आवाज़ बहुत मीठी नहीं है, लेकिन उसमें गजब का लोच है
हम्म सही।
जो कि अट्रैक्ट करता है सुनने वाले को। तो यही है घराने का बेसिक।
आप बता रहे थे बिहार के घराने में तो आपने भागलपुर का नाम लिया और फिर ध्रुपद के कुछ घराने से उसका बात बताया। ध्रुपद में वानी होती है, वानी क्या होती है?
वाणी जो है ये ध्रुपद की एक तरह से शैलियाँ समझ लीजिए।
वहाँ भी ये गौर गौर पर मुझे आया था इसलिए वापस लेकर आया।
तो गोहार वाणी जो है इसको शुद्ध वाणी कहा गया है। इसमें बोल बाट वर्जित है, लयकारी वर्जित है।
हम्म अच्छा।
ये बीड़ प्रधान गायकी है। खंडार वाणी जो है उसमें बोल बाट हो सकता है, उसका चलन जो है सो चंचल है।
हम्म
नौहार वाणी जो है उसमें शेर के छलांग लगाने का जो अंदाज है वो एक सुर से दूसरे सुर पर जो जाएंगे, किस अंदाज से जाएंगे, वो एक अचंभा पैदा करता है, वो आकस्मिक मन कहते हैं।
अच्छा।
और इन तीनों वाणियों का मिश्रित रूप है डागुर।
अच्छा।
और डगर से डागुर आया है, तो डगर जो है सो इस तरह से जाता है, तो उसी तरह से इस इसका भी बढ़त और विस्तार होता है।
चलन चलन हाँ। अच्छा अच्छा बहुत खूब बहुत खूब।
इसलिए डागुर का आलापचारी जो है वो मशहूर है।
हम्म
सांस बड़ी गौहारी की है, हाँ।
हम्म सांस बड़ी हाँ।
और इसी तरह से कविता है, मैंने कहते हैं, याद पूरा याद नहीं आ रहा है। वो चारों वाणियों का उसमें कैरेक्टरिस्टिक शो किया है।
हम्म डिस्क्रिप्शन कैरेक्टर दिया अच्छा। हाँ ये ध्रुपद की तान और ख्याल की तान में क्या फ़र्क है?
ध्रुपद की तान में मुर्की खटका नहीं लगता है, यही फर्क है।
मुर्की खटका नहीं बस उतना ही बाकी सब वही।
हाँ, और ख्याल में छूट की तान होती है, ध्रुपद में छूट की तान नहीं होती है।
हाँ प्योरली ग्रामेटिकल बहुत अच्छा।
हाँ,
आपके बिहार में कितने Musician से आपने एसोसिएट रहे हैं उनके बारे में कितने बहुत क्लोजली एसोसिएटेड बड़े Musicians
बिहार में रामचतुर मल्लिक से खूब रहे।
कुछ उनकी यादें बताइए मुझे।
उसको उनको तो सही मायने में जो चारों पट का गवैया जिसको कहा जाता है वो फैयाज खां ही थे।
हाँ।
क्या ध्रुपद धमार, क्या आलापचारी, क्या ख्याल, क्या सादरा, क्या टप्पा, क्या ठुमरी, दादरा, सब एक समय यहाँ तक कि गजल भी।
उसी तरह से रामचतुर मल्लिक भी थे।
अच्छा।
और
क्या रामचंद्र बोली गज़ल ठुमरी भी गाते थे?
हाँ लाजवाब गाते थे।
अच्छा।
झूला सावन तक गाते थे।
अच्छा।
और नैना देवी ने कहा जो चैती मैंने रामचतुर मल्लिक जी से सीखा।
हाँ हाँ।
और फिर बलराम पाठक ये अपने ढंग के सितारिया थे।
हाँ हाँ। हम्म
विलायत खां और इमरत दोनों भाई मैंने कहते हैं बहुत तारीफ़ करते थे पाठक जी की।
हम्म
फिर मैंने कहते हैं रामाशीष पाठक और राजकिशोर मिश्र बेतिया घराने के जो थे वो भी बहुत बानियों का बहुत अच्छे ढंग से दिखाते थे उसका भेद।
हम्म हम्म हम्म
और चंद्रशेखर खां एक हो गए, मुंगेर में वो रहने वाले थे सुपौल के, और अब्दुल गनी खां, अजीम खां के लड़के किराना वाले, उनके शागिर्द थे वो।
हम्म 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 हम्म
ख्याल भी उम्दा गाते थे और ठुमरी तो लाजवाब गाते थे, लेकिन लोगों ने जाना नहीं उनको। और बैठक में जब वो गाते थे, बीड़ी पीते थे, एक कस लगाया जाके कान पर रख लेते थे, और ठुमरी गाते हुए मैंने आंख भी मारते थे, जैसे बाईजी लोगों का होता है उसी अंदाज से, बहुत बेहतरीन गाते थे।
हम्म अच्छा। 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 हाँ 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 हाँ। हम्म।
और फिर मुराद बानो है, बहुत अच्छी है, कामेश्वर पाठक हैं,
मुराद बानो? हम्म हम्म
ये भी अच्छे हैं। हारमोनियम में डॉक्टर मुनेश्वर दयाल थे, वो तो चलता फिरता इंसाइक्लोपीडिया थे।
हम्म अच्छा।
चौवन प्रकार हमको तोड़ी का उन्होंने सुनाया,
हाँ हम तो हम सोच ही नहीं सकते कि आपसे बड़ा कोई इंसाइक्लोपीडिया होगा। इतनी चीज़ की आपको जानकारी है।
चौवन प्रकार तोड़ियों का उन्होंने सुनाया, तोड़ी राग का सुनाया था डॉक्टर मुनेश्वर दयाल ने। और उनका मानना था जो जिस राग में ध्रुपद की बंदिश नहीं मिलती है वो प्रामाणिक राग नहीं है, उसको राग नहीं मानते थे वो।
अच्छा।
अब चौवन प्रकार, और मेरी अकल चढ़ने गई थी जो मैंने रिकॉर्ड करके नहीं रखा, फिर माथा धुनते रह गया मैं।
कि थोड़ी।
और हारमोनियम तो बेहतरीन बजाते ही थे। और चटगांव से लाहौर तक जितने घरानेदार उस्ताद थे सबसे गंडा बंधवा के चालीस हजार रुपया उनको मिला था उस जमाने में अपने नानी से, सो उसी में फूक दिया उन्होंने।
हम्म। हम्म
जब दिल्ली गए वो उस्ताद हफीज अहमद खान डिप्टी चीफ प्रोड्यूसर थे, तो उनसे मिलने जब गए तो उनके दादा की एक चीज़ उन्होंने सुनाई।
हाँ।
तो हफीज अहमद खान ने कहा, जो मैंने कहते हैं डॉक्टर दयाली कहाँ से मिली आपको ये चीज़? कहा कि आपके दादा का मैं गंडाबद्ध शागिर्द हूँ। खड़े हो गए, हाथ जोड़ लिया उन्होंने। तो फैयाज खान साहब कहते थे जो बैठक में Mehfil में किसी की बोलती बंद करनी हो अगर तो मुन्नू बाबू को बुला लो। बहुत घबराते थे गाने बजाने वाले उनसे।
अच्छा बिहार के अलावा और किन किन राज्यों में किन किन घरानों के Musician से आपका क्लोज एसोसिएशन रहा है?
और तो बाहर बहुत लोगों से रहा, जैसे अली अकबर खान साहब, निखिल बनर्जी, बहादुर खान साहब, मनीलाल नाग,
हम्म हम्म हाँ कुछ इन लोग के बारे में याद है मुझे बताया क्योंकि।
इन सारे लोगों से अली अकबर खान साहब का तो जवाब ही नहीं है।
हाँ।
और बड़े सीधे सपाटे हमेशा संगीत में ही रमे रहते थे। एक बार उनको हमने कहा जो अलीदा ये कल का लौंडा माने अमजद अपने वालिद के बरखी पर पंद्रह दिन का जलसा कर रहा है, जिसमें आप भी बजाने आए हैं अमेरिका से।
हम्म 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 हम्म
और बाबा के इतने नामचीन आप लड़के और रविशंकर जैसे शागिर्द होके, जमाता होके आप लोग कुछ नहीं कर रहे हैं बाबा के नाम पर। तो हँसते हुए हमको बोले দেখুন আমি এসব কিছু জানি না, আমি শুধু গান বাজনা জানি।
<laughs> हाँ।
হ্যাঁ এসব কথা আমি আপনি রবিশঙ্করকে বলুন, वो मस्त बड़ो खूब माहिर लोग।
हम्म हम्म हम्म
तो इस तरह के लोग थे। मैंने कहते हैं निखिल बाबू के बजाने की तो कुछ ऐसी बातें थी जो सरपा सरपास करते थे रविशंकर जी को भी।
बहुत खूबसूरत बहुत खूबसूरत। उनकी सितार गाती थी।
उसी तरह से बहादुर खान साहब भी कुछ बातें उनकी ऐसी होती थी, खास करके डारा डारा सरोद में।
हाँ। हलीम जाफ़र।
हलीम जाफ़र का भी जवाब नहीं था।
बहुत
फ़हीमुद्दीन डागर, उसके बाद फरीदुद्दीन डागर, फिर आपके सईदुद्दीन डागर, फयाजुद्दीन डागर, शहीरुद्दीन डागर, इन सभी डागरों से, अमीनुद्दीन, मोइनुद्दीन, सभी डागरों से मेरा उठना बैठना था।
हम्म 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 हाँ
फिर देवू चौधरी हुए एक, उनके उस्ताद मुश्ताक अली खां, सारे माने कहते हैं।
हाँ हम्म
फिर मुश्ताक हुसैन खान साहब के थे इश्तियाक अहमद, और ये हाँ उनसे भी माने कहते हैं।
हम्म वो दिल्ली दिल्ली घराने वाले।
दिल्ली घराने के फिर चाँद खां, नसीर अहमद खां, हिलाल अहमद खां, फिर अभी इकबाल अहमद, ये सारे लोग थे।
हम्म इकबाल हाँ।
तबलियों अला रखा खां, गुदई महाराज, किशन महाराज, करामत खां साहब, सब लोगों से। करामत खां साहब के तो वालिद मसीद खां साहब से भी और दिलीप चंद बेदी से भी मेरी एक बार मुलाकात हुई थी।
हम्म बहुत विद्वान आदमी थे दिलीप चंद बेदी ने।
हाँ काफ़ी बातें हुई उनसे मेरी।
क्या जैसे कोई बताइए दिलीप चंद बेदी की बातें?
हाँ और वो उनको देख के ओंकारनाथ जी बहुत घबराते थे, उनका पानी उतर जाता था।
ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? बहुत विद्वान आदमी थे दिलीप चंद बेदी।
तो दिलीप चंद बेदी भास्कर बुआ को मानते थे और फैयाज खां को, दोनों को बखले, और फिर फैयाज खां साहब को।
हम्म भास्कर बुआ बाखले और
वो बेहद मैंने कहते हैं तेज तर्रार आदमी थे, बोलने में भी बहुत।
लेकिन परफॉर्मर कैसे थे? दिलीप चंद बेदी परफॉर्मर बहुत अच्छे नहीं थे।
परफॉर्मर ऐसा हुआ है, परफॉर्मर ऐसा हुआ जो बत्तीस चौंतीस ईस्वी के बाद उनको मेनिनजाइटिस हो गया।
अच्छा।
उसके बाद वो गला को असर कर गया।
हम्म हम्म
तब फिर जिस तरह का गाते थे वो वैसी बात रही नहीं उनकी। लेकिन उनको बुलाने में लोग डरते बहुत थे।
ऐसा क्यों?
तो बहुत मुँह फट थे।
हम्म जैसे क्या कोई कहा कोई बात याद
वो किसी गाने बजाने वाले को छोड़ते नहीं थे, रवाड़ के रख देते थे।
अच्छा। <laughs> ये तो म्यूजिशियंस एसोसिएशन हुआ। musicologist चूँकि आप तो musicologist ऑफ़ फेम है। ये बताइए आपसे एक पर्सनल सवाल पूछते हैं इतनी खूबसूरत पर्सनैलिटी है। ये गायिका लोग हुई मैं किशोरी जी के नाम नहीं ले रहा हूँ किशोरी जी तो आपसे उम्र में बड़ी हैं। लेकिन कुछ उम्र में छोटी गायिका भी होंगी जिससे आपको नहीं लेकिन उन लोग को तो आपसे ज़रूर दिल लग गया होगा।
बहुत सारी ऐसी थी मैंने कहते हैं, लेकिन कभी उस तरफ़ गाना बजाने का की चर्चा और उसमें मन इतना रमा रहता था जो उसका हँसी मज़ाक हो जाता था, मस्खरा कर लेते थे ज़रूर, लेकिन उस हद तक नहीं जाते थे।
नहीं बात तो दोनों दिल की है ना। हाँ। हाँ हाँ। सही बात।
ये मौला की रहम करम थी जो नहीं जाते थे, नहीं तो जाने की तो पूरी छूट थी, ऐसा कुछ नहीं था, कहीं लगाम नहीं था, बेलगाम घोड़ा जिसको कह लीजिए वही थे, लेकिन कभी उधर उस तरह का हो।
हाँ। सही बात। हाँ हाँ। हम्म अब ये बताइए आप तो काफ़ी दिन रहे हैं इन Bihar Sangeet Natak Academy आप इसके तो फाउंडर सेक्रेटरी थे। आप सेंट्रल संगीत नाटक अकेडमी में भी रहे। शास्त्रीय संगीत के प्रिजर्वेशन और प्रमोशन के लिए ये दोनों संस्थाएँ ने क्या भूमिका निभाई है और क्या इन्हें करना चाहिए? Because हम नहीं लगता है कि ये दोनों अब के समय में बहुत कुछ कर पा रहे
स्टेट एकेडमी जो है ये तो कभी इस तरह से साधन संपन्न हो ही नहीं सकी जिसमें कि ये अच्छे तरीके से इसका आर्काइव बनाया जाता और लाइब्रेरी बनाई जाती है और सारी चीज़।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर भी मैंने अपने समय में जितने आयोजन किए उसका वीडियो रिकॉर्डिंग मैंने किया, सब मैंने अपने ही पास रखा, वहाँ कुछ रहने दिया नहीं, नहीं तो वो सब बर्बाद हो जाता।
हम्म। हम्म। हम्म।
और सेंट्रल एकेडमी में तो बजाबते उनका अच्छा खासा आर्काइव है, बहुत सारी रिकॉर्डिंग्स ऐसी भी है जो कहीं नहीं है,
हम्म। हम्म।
लेकिन उसका यूटिलिटी कुछ नहीं है। हमारे बहुत कहते कहते तब 2006 से उसका सीडी करके मार्केट में लाना वहाँ से शुरू हुआ है। तो मैंने पूछा वहाँ जयंत कस्तुआर जो सेक्रेटरी थे और मिर्जा साहब चेयरमैन थे, जो चौवन से सेंट्रल एकेडमी है, कलाकार निर्माण, कलाकार पैदा करने में एकेडमी की क्या भूमिका रही? आप बजाते अपने स्टूडियो में बुला के रिकॉर्डिंग करते हैं आर्काइव के लिए, आप जलसा करते हैं, आप बाहर भेजते हैं कलाकारों का शिष्टमंडल, सेमिनार करते हैं, सब कुछ करते हैं। ये तो और भी संस्थाएँ करती हैं, लेकिन जो बुनियादी बात है कलाकार तैयार करने का, इसमें कितना बजट है एकेडमी का और अब तक क्या की है?
सही बात है।
तो ज़ीरो ज़ीरो।
ज़ीरो एब्सोल्युटली हाँ।
हमने कहा ऐसा क्यों है? इस बुनियादी पहलू पर आप लोगों का नज़र क्यों नहीं जाता है? और आप लोग मैंने कहते हैं, अब देखिए प्राइवेट चैनल्स जो हैं टीवी में, वो इंडियन आइडल्स और फलाना ढेकाना बहुत सारा सब कुछ करते हैं। और उसमें आठ, दस, बारह, पंद्रह, चौदह साल के लड़के लड़कियाँ आती हैं। और वो क्या कमाल का मैंने कहते हैं सुर और लय में खे वो सारे खेलते हैं बच्चे। आप उसमें से कुछ बच्चों को पिकअप करके अच्छे उस्तादों के पास तीन साल पाँच साल के लिए दीजिए उन उस्तादों को अच्छा ऑनरेरियम दीजिए उन सीखने वालों को दीजिए स्कॉलरशिप और हर छः महीने पर स्क्रीनिंग कीजिए। जो क्या सिखाया क्या उनकी उपलब्धि हुई कितना सीखा उन्होंने इस तरह से तो कुछ कलाकार तैयार हो जाएँगे इस तरह से जिसकी बड़ी आवश्यकता है।
बहुत। ये म्यूज़िक कॉलेज खोलने की बात कभी हुई, एक कभी हमने ही कभी कहा था कि हम लोग को लाइब्रेरी भी एक होना चाहिए यहाँ। लाइब्रेरी होना चाहिए, एक म्यूज़िक का लाइब्रेरी होना चाहिए, जो कि नहीं है। केवल किताबें ही नहीं, जिसमें आर्काइव में जो चाहे अपना जा करके you know सुन सकता है, टेप कर सकता है, जितनी चीज़ रखी हुई है, उसका प्रॉपर डॉक्यूमेंटेड है कि गायब नहीं हो जाए।
हमने बजाबते स्टेट लेवल म्यूज़िक कॉलेज और उसका प्रारूप और उसमें डॉक्यूमेंटेशन करने का उसकी लाइब्रेरी बनाने का उसकी सारी चीज़ एग्जॉस्टिव एक प्लान बना के दिया हमने सरकार को। वो प्लान बस वैसे ही माने उसका आचार मुरब्बा बन रहा है।
लाइब्रेरी बनाना भी बहुत ज़रूरी है।
तो ये सरकार के स्तर से वो मटेरियलाइज नहीं करेगा कभी।
नहीं, क्यों?
वो प्राइवेट माने कहते हैं जैसे दिल्ली में है श्री राम सेंटर वगैरह जिस तरह से चाहे कलकत्ते में है सारे चाहे इस तरह से।
आईटीसी का है।
तो कोई इसी तरह से माने कहते हैं कोई बिज़नेस हाउस मिल जाए जिसको इन्वॉल्व करके यहाँ कुछ इस तरह का शुरू किया जाए तभी हो सकता है।
इत्तेफाकन मैंने आईटीसी को खुद लिखा था आज से पाँच साल पहले। एक म्यूज़िक कम से कम और कुछ नहीं तो एक लाइब्रेरी स्टार्ट करने में आपसे कुछ मदद चाहिए। कभी हो नहीं पाया, अभी मैंने दूरदर्शन के डायरेक्टर जनरल को भी बोला है तो कहे कि सो अच्छा लिख कर दो, खैर लिखा नहीं हूँ। बहुत ख्वाहिश है कि अगर हम लोग के यहाँ लाइब्रेरी शुरू हो जाए, आपका क्या कहना है? म्यूज़िक का लाइब्रेरी शुरू हो जाए, बहुत ही इसी को शास्त्रीय संगीत के you know permanence promotion propagation के लिए बहुत मदद करेगा। आप क्या सोचते हैं?
ये बहुत अच्छी बात होगी मैंने कहते हैं। और अभी डीजी हैं त्रिपुरारी शरण उनको इस ओर रुझान भी है। और बहुत सारे दुर्लभ रिकॉर्डिंग्स है उनके पास वीडियो सारे पुराने लोगों का भी। तो ये एक पटना में एक खुल जाए Navras school of performing arts को ही वो दे दें डोनेट कर दें और कुछ ऐसा राशि ग्रांट कर दें जिससे वो बात बन जाए तो बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा त्रिपुरारी जी का।
और नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन कुछ जो कुछ करने की कोशिश कर रही है उसके बारे में आपका क्या कहना है?
उसमें बहुत कुछ लोग करना चाहते हैं जिनको फाइनेंशियल असिस्टेंस नहीं मिलता है सरकार से।
हम्म मैं वही जानना चाहता था कि सर हाँ।
भाई आपका इतना लाखों का बजट है art and culture का तो ऐसे माने कहते हैं गिने चुने जो स्वैच्छिक संस्थान हैं art and culture के उनको दीजिए एक राशि मोटी राशि सालाना। और वो तो आपको पाई टू पाई माने कहते हैं हिसाब सबमिट करेंगे आपको। और आप देख लीजिए ऑडिटेड उनका अकाउंट होगा। तो फिर आप देते नहीं हैं। ये पहले दिया जाता था ये कई वर्षों से बंद है।
हम्म हम्म। आप जब थे बिहार संगीत आपने मदद की हुई बहुत से संस्थानों को।
तो हम तो जैसे ध्रुपद समारोह का सिलसिला हमने छियासी से शुरू किया। तो उसके बाद अलग ध्रुपद समारोह के लिए अलग ग्रांट मिला। फिर यहाँ हुआ जो कल्चर डिपार्टमेंट की तरफ़ से जो भाई साउथ इंडियन नॉर्थ इंडियन में डुएट तो वो सतासी में हमने यहाँ किया।
अच्छा आपने कराए थे सतासी कौन आए थे वो?
हाँ जिसमें वोकल का तो नहीं हो पाया चूँकि दो ही लाख रुपया कुल मिला था तो उसमें साउथ इंडियन बीना और नॉर्थ इंडियन बीना का डुएट हुआ, मृदंगम और पखावज का डुएट हुआ, कथक और उड़ीसी का डुएट हुआ, और गाने में हमने मल्लिकार्जुन मंसूर को बुलाया, टप्पा में गोवर्धन मिश्र को रखा, और वायलिन का साउथ इंडियन नॉर्थ इंडियन वो डुएट करवाया, संतोष कुमार नाहर एक कलैया रोशन आंध्र का था, ये करवाया था।
अच्छा।
फिर अला जिलाबाई को मांड गाने के लिए बुलाया था, ये किया। तो हर आयोजन के लिए एक राशि मैंने कहते हैं जो हमने मांगा तो मिला एक, जिससे हम कर पाए।
जाते जाते आप कुछ कहते जाएँ, कुछ सुनाते जाएँ। तो एक सिलसिला तो चलता रहेगा, संगीत का इतना बड़ा सिलसिला है कि तो हम लोग दो दिन भी बैठे रहेंगे तो कभी खत्म नहीं होगा।
ये एक जगदीप मिश्र थे जिनका मैंने ज़िक्र किया, तो वो कभी गा के चार बजे पाँच बजे पहुँचते थे कबीर चौरा, और उनकी पत्नी थी कुंभकर्ण, नौ बजे से पहले उठती ही नहीं थी।
हाँ। हाँ हाँ। हम्म
तो एक दिन वो पहुँच गए ऐसे ही चार पाँच बजे और फुहार पड़ रहा था, और सांकल पकड़ के खड़े हो गए।
हम्म
दरवाजा ठाड़ो राजा रस की बूंद पड़े, ये भैरवी में शुरू हो गए और नौ बजे तक इसी में वो फिरते रहे।
हम्म हम्म
और पूरा कबीर चौरा का जितना जो मुंह धोने के दातुन मुंह में किए हुए है, जो गंगा स्नान कर रहे हैं लुटिया लिए हुए, सारा मैंने वहाँ एक मजमा लग गया। तो ये था दरवाजा ठाड़े रहो राजा रस की बूंद पड़े।
हम्म
ये किसी दिन गा के मैं ये सुना दूंगा।
बहुत।